आज हर व्यक्ति, चाहे वह छोटा हो या बड़ा, शहरवासी हो या गांववासी, पढ़ा लिखा हो या अनपढ़, कब्ज की समस्या से पीड़ित है। कई लोग तो बहुत कठोर कब्ज से पीड़ित हैं। एक ही दिन में कई बार उन्हें बाथरूम में जाना पड़ता है। एक बार में पूरा पेट साफ नहीं होता है, पेट फूला हुआ रहता है। कई लोग तो ऐसे हैं जिनका पेट कई कई दिनों तक साफ ही नहीं होता है, जिस कारण उन्हें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और इसके कारण ही उन्हें पाइल्स जैसी गंभीर बीमारियां भी हो जाती हैं। वही लोग पेट साफ करने के लिए चूरन व दवाइयाँ लेते हैं जो काफ़ी महंगी होती हैं और उनके शरीर को भी गुप्त रूप से नुकसान पहुंचाती हैं। अगर आप भी इस समस्या से पीड़ित हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाली है। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों, अगर आपको भी कब्ज है और हमेशा दवाइयों के द्वारा ही आपका पेट साफ होता है तो आप ये सुनहरी गलतियां मत कीजिए। ये गलतियां आपको बहुत भारी नुकसान पहुंचा सकती हैं। अगर आप नुकसान के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे। दोस्तों, हमने भी पेट की बीमारियों पर काफ़ी वीडियोस बनाए हैं, लेकिन हम कभी भी अपने किसी भी वीडियो में किसी भी जड़ी बूटी, चूरन या काढ़े को हमेशा लेने की सलाह नहीं देते हैं। तो दोस्तों, अब आपको कब्ज की समस्या से निजात पाने के लिए किसी नुस्खे या दवाई का इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि आपको सिर्फ इस तांबे के बर्तन का इस्तेमाल करना है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है? आप इस बर्तन में ज़्यादा से ज़्यादा आठ घंटे के लिए पानी भरकर इस बर्तन को किसी टेबल या पटले पर रख दें। ध्यान रखना, पानी से भरे तांबे के बर्तन को ज़मीन पर बिल्कुल ना रखें। आप इसे ज़मीन से ऊपर किसी मेज या किसी अन्य चीज़ पर रखें। अब अगर आप इसका कारण जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम उस पर भी वीडियो बना देंगे। आप इसे रात को भरकर रख दें और सुबह होने पर आप इस पानी को खाली पेट ही पी लें। दोस्तों, आप बर्तन थोड़ा बड़ा ही लें, कम से कम एक लीटर पानी की कैपेसिटी हो वही बर्तन आप लें और सुबह को आप अपनी प्यास के मुताबिक उस पानी को पी लें। प्यास ना हो तो भी पानी पिएं जितना पी सकते हो। आप इसका सेवन केवल सुबह के समय ही करें, यानी दिन में एक बार। आप दो दो या तीन तीन दिनों के बाद एक दिन नॉर्मल पानी पी लीजिए। हमेशा इसका पानी मत पीजिएगा। किंतु आप इसका इस्तेमाल गर्मियों में होने वाली बारिशों के शुरू होने से बारिशों के अंत तक लगातार कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके ज़रिए आपकी कब्ज ख़त्म हो जाएगी और आपका पेट भी पूरा साफ हो जाएगा, जिस कारण आप होने वाली अन्य बीमारियों से भी बच जाओगे।
लेकिन तांबे के बर्तन के भी कुछ नुकसान हैं, जैसे कि तांबे के बर्तन में रखा गया पानी अगर आठ घंटे से ज़्यादा पुराना है तो वो जहर के समान है। या अगर आप तांबे के बर्तन में खट्टी चीज़ जैसा कुछ भी खाते या पीते हो या उसमें स्टोर करते हो तो वो भी जहर के समान है। किडनी या हार्ट के मरीज डॉक्टर की सलाह पर ही तांबे के बर्तन का पानी पिएं। पेट में अल्सर या एसिडिटी की समस्या है तो इसका सेवन ना करें। तांबे के बर्तन के पानी की तासीर गर्म होती है। आप तांबे के बर्तन में केवल पानी ही पिएं। पानी के अलावा आप तांबे के बर्तन में ना तो कुछ और खाएं ना तो कुछ पिएं। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।